अपना ब्रेक अप हो जाने के बाद एक लड़की को सूपर पावर मिल दिया जिसो टाइम को स्टॉप कर सकता है टाइम स्टॉप करकर लोगों के साथ वो कुछ भी कर सकता था अगर आपको वीडियो अच रखता है तो प्लीज इससे लाइक और कमेंट जरूर कर दिजेगा बीना किसी तरीके एक्स्प्लेशन स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होते हम हमारे मेन क्यारेटर बेन का ब्रेक अप देख सकते है जिस लड़की से उसका ब्रेक अप हो रहा था सुजी कि उसकी फर्स गर्फेंट थी तो उसके साथ बिताए हर पल उसे याद आ रहे थे वो रनर करता है कि उसका ब्रेक अप हुआ कैसे एक पल में तो एक साथ थे एक दुसरे को आई लवी पूल रहे थे और नेक्स्ट वीक सुजी किसी और के साथ थी तो शायद उसको भी आई लवी पूल रहे हो की पर इसका कोई भी मिनिंग नहीं है बेन के फ्रेंड का नाम था शौन शौन उसे समझाने की कोशिश करता है उसे सिर्फ एक बेटर आप्शन मिल गया इसी वज़े से उसके बास हो चलेगे उसके बारे में तुम्हें जादा सोचना नहीं चाहिए तुम किसी ब्यूटिफुल से लड़की को टेट करो फिर सुजी को जेलस लगेगा और तुम्हारे पास हो वापस आ जाएगी शौन का लड़कियों के साथ एक्सपिरियंस बहुत ही घटिया था हर लड़कियों से मार कर चली जाती थी तो उसके एड़वाइस बेन नहीं ले सकता शौन आर्टिस बनना जाता है जब भी उसकी ड्राइंग लास होती थी तो हमेशा लड़कियों को ये ड्राव करता था हमेशा उसे सुजी की याद आती रहती थी एक रात उसने उसे कॉल किया उसने पूछा कि क्या हम फिर से एक साथ रह सकते हैं सुजी ने उसे मना कर दिया वो दिन रात अपने बेड में पड़ा रहता था सुजी के जाने के बाद जैसे उसको ऑक्सिजन चला गया था स्लोली स्लोली उसकी नीन भी चली के उसने सोने का बहुत ट्राइ किया पर फिर भी वो कर नहीं पाया अब सड़नली उसके पास एट एक्स्टा आवर्स थे वो अलग-अलग चीजे ट्राइ करता था पर फिर भी टाइम पास नहीं होता था वो कुछ भी करे सुजी की याद हमेशा उसके साथ रहती थी एक राद वो ग्रोसरी लेने के लिए क्या हुआ था वहाँ पर नोटिस देखता है कि उन्हें काम करने के लिए स्टाफ की जरुवत थी बेन को नीन नहीं आती तो आठ एक्स्टा गंटे पिताने के लिए यहाँ पर वो जॉब कर लेता है वहाँ कि जब मैनेजर को उसने देखा तो मैनेजर पहले फुटपॉल का प्लेयर हुआ करता था अब यहाँ का मैनेजर है यह देखकर बेन रियलाइज करता है कि लाइफ इसी तरीके से बहुत फास्ट गुजर जाएगी पर इसके लिए वो कुछ कर भी नहीं सकता अलग-अलग चीज़े करते है हर एक की अलग-अलग मेथड है जैसे शेरन कभी भी टाइम नहीं देखती है जब वो बहुत देखती है तो टाइम बहुत स्लो गुजरता है इस वज़े से हमेशा उसे कवर अप करकर रखती है यहाँ काम करने वाले उसके और दो फ्रेंड से पैरी और मैट यह हमेशा एक दुसरे के साथ गेम्स किलते रहते है कभी यह शॉपिंग मॉल में रेस लगाते है तो कभी लड़कियों के सामान में कुछ अलग सी चीज़े रख देते है इसी तरीके से हर कोई टाइम पास करता था और बेनने का मेरा तरीका कुछ अलग ही है जब उसका ब्रेक अब हुआ तो उसके लिए टाइम गुजारना बहुत ही हाड़ था तो एक सूपर पावर उसमें आके यह सूपर पावर थी टाइम को स्टॉप कर पाने की वो अपनी पावर से सब को स्टॉप कर देता और सारी चीज़े घूमने लग जाता सूबर मार्केट की सारी ब्यूटिफुल लड़कियों को नोटीस करता था उसे लगता है कि लड़कियों में अलग से ही पावर होती है वो जब छोटा था तो एक फॉरें स्टोर्टर उनके घर में रहने के लिए आई हुई थी वो बहुत ही ब्यूटिफुल थी वो हमेशा उसे ही देखता रहता था बेन जब यह टाइम स्टॉप करता था तो हमेशा लड़कियों की न्यूट ड्राइंग करता था उसने एक नॉवल में पढ़ा था कि लड़कियों को पेंटर के साथ अफेर करना अच्छा लगता है क्योंकि उनकी ब्यूटि जैसी है वैसे वो देख सकते है ऐसे भी बेन ड्राइंग करते हो अपना टाइम गुजरता था और जब वो अनपॉस करता तो बहुत सारा टाइम गुजर जाता अगले दिन बेन से मिलने के लिए उसका फ्रेंड शौन आया शौन को बता था कि अब भी बेन अपने इस गर्फरेंड के बारे में सोच रहा है वो इसे कहता है तुम्हें जल से मुवाउन करना चाहिए शौन हमेशा उसे यही बात कहता रहता है तो इस मुवमेंट को भी वो पॉस कर देता है शौन में बेन और शौन ये पचपन से बहुत अच्छे फ्रेंड्स था है जब शौन की मदर घर से चली जाती तो दोनों मिलकर न्यूड मैगजिन्स देखते है एक दिन चब बे दोनों देख रहे थे शौन की मदर वापस आके वो इन दोनों की फ्रेंड्शिप को अलग ही समझती है आज शौन बेन से कह रहा था तुम्हें स्ट्रिप क्लब विगरा मेरे साथ चलना चाहिए सुनकर बेन को अपने बच्पन का एक किसा याद आता है उनकी स्टेट पर एक लड़की थी जो पैसो के लिए न्यूड होती थी ये सारे फ्रेंड्श लाइन लगा कर उसे मिलने के लिए जाते थे इसके बाद हम देखते है अगले दिन बेन और शेरन की नजरों से नजरे मिली थी लॉकर रूम में शेरन को जरा भूक लगी थी तो बेन का सैन्विच मांग लेती है सैन्विच का पिकल शेरन के गाल पर लग गया था जैसे कि बॉल्लोड मुवीस में होता है वैसे एक रोमैंटिक सा इनका मुमेंट हुआ ये मुमेंट बेन जाने नहीं देना चाता था इसे फ्रीज करकर रखना चाता था पर शेरन चली के तो कुछ भी कर नहीं पाया उसे अच्छा लग रहा था कि सुजी से मुवान करकर अब वो शेरन को लाइक करने लगता है तब उसके फ्रेंड ने डिस्कस कर रहे थे मैट कहता है आज मैंने शेरन को टेट के लिए पूछा मैट इसके लिए बहुत एक्साइटेड था पर बहुत बुरा लगता है बैनम से कहता है हमेशा मैरे साथ ऐसे चीज़े होती रहती है तो जिसको भी लाइक करता है उससे दूर चले जाते है वह जब छोटा था तो अपनी टीचर को लाइक करता था पर टीचर के साथ कुछ भी हो नहीं सकता उसकी और एक लास्मेट थी जिसको बहुत लाइक करता एक दिन उस लड़की का accident हो किया, उसके plaster पर हर कोई graffiti बनाता था, Ben हमेशा उसे देखता रहे था, तो उस लड़की ने उसे अप्रोच किया, Ben ने भी अपनी signature उस plaster पर बनाई, जब उस लड़की का plaster निकला, तो उसका पूरा हाथ हेर से भर गया था, सब लोग उसे चिडाने वो अकिली पढ़ गई थी तो बेन उसके पास आकर बेटा कहा कि तुम जैसी हो वैसे ही ब्यूटिफूल हो इसके बाद एक गल्फ्रेंड बॉइफ्रेंड बन गए थे एक दिन बेन ने उसे स्कूल के पीछे बुला उसके पास आई और पुछती है क्या तुम मुझे किस करना हो गया है फिर से हम प्रेजन में देखते है कि बेन और शान बात कर रहे थे बेन ने शारन के बारे में शान को बता है पर वो यह भी कहता है मैट और शारन आज मुवी देखने के लिए जा रहे होंगे उनके बीच में कुछ है ऐसा कंपल सीरी नहीं पर जब नेक्स डे बेन काम पर जाता है तो मैट अपने फेरेंड से शारन के बार में बात कर रहा था वो बता रहा था कि वह और शारन कल रात इंटिमेट हुए बेन का दिल टूच जाता है इसे मुवमेंट पर उनके मैंजर उनके पास आ आया कहते है मेरे जाको पुरी तरीके से हार रहे थे थे बेन को बोर होने लग जाता है तो टाइम को फिर से उसने स्टॉप कर दिया बेन हमसे कहता है मुझे हमेशा यहाँ पर बहुत ही ज्यादा सेफ लगता है कोई भी उसे डिस्टब नहीं कर सकता वो कैफिटेरी में गया तो अचानक से उसे कुछ आवाज आई वहास पास दे भी क्या तो मैनिजर की ना को तोड़ देता है वोसे फिर लेकर गया बेन को कहकर जाता है कि शैरन को घर छोड़ देना बेन और शारन फिर कॉफी के लिए आए बेन शारन से पुछता है कि तुम और मैट डेट करे हो शारन ने कहा कि ऐसा कुछ भी नहीं है हम सिर्फ एज़ फ्रेंड से मुवी देखने के लिए गए हुए थे बेन को ये बात सुनकर अच्छा लगा शारन का एक बॉइफ्रेंड था उससे बेन भी अपने बेन के बार में उसे बताता है एक दूसरे को और भी जान लेते है शारन ने कहा कि नाइट में में स्पैनिस सीखती हूँ उसे अलग-अलग प्लेसिज घुमना है वहां के लोगों के बार में जान लेना है स्पैनिस सीखने के बाद शायद वो स्पैन में जा का शैरन ने कहा कि मैं हमेशा एक आर्टीस से मिलना चाहती थी वो वर्ल्ल की किसी भी चीज में ब्यूटी देख सकते हैं ये बास शैरन को बेन की बहुत अच्छी लगी बेन ने शैरन को घर पर छोड़ दिया ये दोनों किस करने वाले थे पर ये सही से हो नहीं पाई अगली की बड़े पर एक सप्राइस टीपर भी होनी चाहिए इसका इंतजाम तुम करोगे बेन को पता नहीं था कि हो कैसे करेगा पर शौन की हेल्प लेता है शौन को इन सब चीजों के बारे में बहुत ही अच्छी नॉलेज होती है उसे एक पब में लेकर गया वो एक लड़की स शैरन बेन से पुछती है क्या तुम अब भी मेरे साथ डेट पर चलना चाहते हो बेन कहता कि आफकोस चलना चाहता हो जाते वक्स शैरन बेन को प्रॉपरली किस कर कर गई इतने दिन तो बेन को नीन नहीं आई थी पर आज रात वो बहुत सोया उटने के बात उसे एक एड़ी होकर वो शैरन के पास बहुचा वो शैरन को अपने आर्ट की गुड़नियूज बता देता है उसे भी बहुत अच्छा लगता है यह दोनों फिर पार्टी में आए पर बेन यहाँ पर सुजी को देखता है पार्टी में इन्होंने और्डर की हुई स्टीपर भी खलूम नहीं आएका शायद उसकी भी लोस्टोरी यहाँ से स्टार्ट हो जाएगी पार्टी में बेन जरा वाश्रूम के लिए जाता है तो वहाँ पर सुजी पी थी सुजी को बेन को शैरन के साथ देखकर जरा बुरा लगा था वो रियलाइस करती है कि बेन उसके लिए प मुमेंट पर सुजी बेन को किस कर रही थी अगली मुमेंट पर बेन ने उसे जटक दिया था पर शैरन ने देखा नहीं वो गुस्य हमें यहाँ से चली के बेन रियलाइस करता है कि शैरन को क्या लगा होगा उसने टाइम को स्टॉप कर दिया सोचा क्यों शैरन को क्या बता हो जाता है जैसे हमने पहले देखा था कि Ben के friends ने उसे prank call करकर एक art gallery में मिलने के लिए बुलाया हुआ है तो Ben actual में अपना सब art लेकर उस art gallery में चला जाता है वहाग के agent जो उसने बात की तो उसके कोई भी appointment नहीं थी पर agent उसकी drawing देख लेता है उसे drawings बहुत ही पसंद आई वो अब उसका एक art show होने वाला था इसका invitation Ben Sharon को देखर आता है इस exhibition ने Sharon की Ben ने जो भी drawings बनाए थी सिर्फ यहीं लगाई हुई थी यह सब कुछ बहुत ही beautiful था Ben से एक art के agent बात करने लगे कहती है मुझे तुम्हारी drawings बहुत ही पसंद आई वो New York से थी उसे बहुत बड़ी opportunity द देखने के लिए आई हुई है यह art agent उसे पूछ रही थी future में तुम क्या करना चाहोगे Ben कहता है कि मुझे south america में जाकर travel करकर drawing करनी है actual में Sharon का dream था कि उसे south america में travel करना है तो Ben भी उसी के साथ travel करकर draw करना जाता था Sharon उसकी सारी drawings देखकर Ben को माफ कर देती है Ben फिर से उसे sorry कहता है पर Sharon ने कहा कि पेंडिंग्स देखकर मैं सब कुस समझ गई हूँ Ben ने पुछा कि क्या तुम मुझे पर trust करती हो Sharon ने कहा कि हा करती हूँ Sharon को उसने आग बन करने के लिए कहा उसे kiss करता है और उसी moment पर उसने time को stop कर दिया अब जब time stop हो गया था तो Ben के साथ Sharon भी आसपास घुम सकती थी बाहर snow गिर रहा था तो Sharon को Ben बाहर लेकर आए इसी में हो kiss करते है और इसी के साथ इनकी love story स्टार्ट हुई Ben हमसे कहता है लाइफ में बहुत सारी moments होते है जो ऐसे ही चले जाते है पर अगर आपको लाइफ की beauty को appreciate करना है किसी के प्यार में पढ़ना है तो एक बार ज़रा रूख जाओ इस moment को appreciate करो कभी भी उन्हें जाने मनतो इसे beautiful message के साथ इस movie end हो जाती है अगर आप को वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इससे like कर दीजेगा बहुत सारी movies लेकर आते रहता हो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और bell notification icon दोने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नमुई के साथ तब तकि लिए thank you और आप अपने आपका ख्याल रखिया